नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube channel gk with rk में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं U C I L के बारे में, जो एक वैकेंसी निकाला गया है U C I L के बारे में। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, Uranium Corporation of India Limited, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज। ये वैकेंसी कहाँ से निकल के आई है, तो ये वैकेंसी निकली है झारखंड से। यहाँ पे देखिए Jadugora mines district Singhbhum east Jharkhand है ना, और ये वहाँ का पिन कोड नंबर है और एडवर्टाइजमेंट संख्या जो है दो दो हज़ार बीस है ये। तो दोस्तों इसमें जो वैकेंसी निकल के आई है, हम लोग इसके बारे में डिटेल से जानने का प्रयास करेंगे। कौन इस वैकेंसी को भर सकता है, इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, लास्ट डेट क्या है, ऑनलाइन कब से हो रहा है, या फिर इसमें कौन नहीं भर सकता है, ठीक है, इसकी सैलरी कितनी रखी गई है। तो हम लोग इसको बिल्कुल डिटेल में देखने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों यदि आप इस यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसमें इस तरह का वीडियो बनते रहता है, आते रहता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे शुरू कर लेते हैं। देखिए तो ये है U C I L, जिसका पूरा नाम है U C I L का Uranium Corporation of India Limited, जैसे कि आप यहाँ पे ऊपर में देख पा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है। आगे यदि हम बात करें कि इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो यहाँ पे सीधा सीधे आप हम लोग यहाँ पे ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए जो ज़रूरी चीज़ें हम लोग उसी को सिर्फ जानेंगे। देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स में क्या लिखा गया है, तो दोस्तों यहाँ पे इसका जो ऑनलाइन जो डेट है वो कब से है, अठारह पाँच दो हज़ार बीस से। तो हम यहाँ पे वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गए हैं और अठारह पाँच दो हज़ार बीस से ही ये वीडियो ये फॉर्म जो है सो ऑनलाइन होना स्टार्ट हो गया है। यदि हम बात करें कि इसका एप्लीकेशन ऑनलाइन करने का अंतिम तिथि क्या है, तो यहाँ पे देखिए बाईस छः दो हज़ार बीस दस बजे सुबह तक आप इसको ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर ध्यान में रखेंगे। देखिए यहाँ पे नोट में लिखा है, एक नंबर का छोड़िए दो नंबर की हम यहाँ पे बात करते हैं, क्या लिखा है दो नंबर में, candidates in their own interest are advised, यानी कि इसमें सीधा सीधी ये लिखा गया है, आप इंग्लिश को यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, हम आपको हिंदी में सीधा बता देते हैं कि इसका कहने का मतलब ये है कि यदि आप इस फॉर्म को ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है कि टाइम से पहले ज़रूर ऑनलाइन कर लें। क्या होता है कभी कभी कि आप सोच रहे हैं कि हम लास्ट में ऑनलाइन करेंगे और यहाँ पे क्या होता है, झारखंड का चाहे किसी भी स्टेट का या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का, इसका जो साइट है पूरा स्लो हो जाता है और बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो फॉर्म को सबमिट नहीं कर पाते हैं। इसलिए इसका कहने का मतलब ये है इसमें कि आप फॉर्म को टाइम रहते भर लीजिए, ठीक है। तो चलिए आगे हम इसमें बात करते हैं इसकी सैलरी कितनी कितनी रखी गई है। तो देखिए दोस्तों, हम ये अब यहाँ पे हम हैं पे एंड अलाउंसेस के सेक्शन में। यहाँ पे सैलरी जो रखा गया है कि कम से कम जो रखा गया है उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे से लेकर के आपका सैलरी रखा गया है छियालीस हज़ार सात सौ बीस। टोटल सात पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। ये रहा सैलरी की बात। आप यदि डिटेल में जानना चाहते हैं कि सातों पोस्ट के लिए कितनी कितनी सैलरी रखी गई है, तो यहाँ पे आप क्या करना है, आपको थोड़ा सा वीडियो को रोक लेना है। आप यहाँ पे थोड़ा डिटेल में पढ़ लीजिए, टाइम बर्बाद करने से फ़ायदा नहीं है, आपका टाइम बर्बाद नहीं करना चाहते हम। तो यहाँ पे देखिए आगे क्या लिखा है, दो तीन चार और पाँच पोस्ट के लिए इसका ये सैलरी रखा गया है और आगे जो है यहाँ पे पोस्ट नंबर छः और सात के लिए सैलरी रखा गया है। तो आप इसको क्या कीजिएगा, आप इसको रोक के थोड़ा पढ़ लीजिएगा सैलरी के बारे में। अब आपको हम बात करते हैं कि कौन सा व्यक्ति भर सकता है, इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है सातों पोस्टों के लिए, ठीक है। तो चलिए हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाला में सेक्शन में आपको हम लेके चलते हैं वहाँ पे।
तो अब हम यहाँ पे हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाला सेक्शन में। तो देखिए सात पोस्ट में ये पहला पोस्ट है। पहला पोस्ट क्या है, ग्रेजुएट ऑपरेशनल ट्रेनिंग, जो केमिकल के लिए है और इसमें टोटल सीटों की संख्या कितनी रखी गई, तो यहाँ पे देखिए चार सीट है। यदि हम बात करें कि इसमें एज की क्या एज क्या रखा गया है, तो देखिए अनरिजर्व के लिए तीस साल है, एस टी एस सी के लिए पैंतीस साल है, ठीक है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो देखिए बी एस सी होना चाहिए फिजिक्स या केमिस्ट्री में, ठीक है, जो तीन साल का कोर्स होना चाहिए। यदि आप अनरिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो आपको सिक्सटी परसेंट होना ज़रूरी है और यदि एस टी एस सी में आते हैं तो आपको पचपन परसेंट लाना ज़रूरी है ग्रेजुएशन लेवल में, ठीक है। और आपको देखिए यहाँ पे candidates with knowledge of computer will be preferred, यदि आप कंप्यूटर नॉलेज आपके पास है तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी। दूसरे नंबर जो है वैकेंसी है उसमें क्या है, माइनिंग मेट सी है। टोटल सीटों की संख्या बावन है, अनरिजर्व के लिए छब्बीस है, O B C non creamy layer के छः लिए के लिए छः है, एस सी के लिए भी छः है और एस टी के लिए चौदह है। अनरिजर्व के लिए देखिए उम्र सीमा पैंतीस वर्ष रखा गया है, ओ बी सी के लिए अड़तीस वर्ष रखा गया है, एस टी एस सी के लिए चालीस वर्ष रखा गया है। इसमें जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो रखा गया है कम से कम इंटरमीडिएट पास होना ज़रूरी है और उसके साथ में माइनिंग का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है जो डी जी एम एस के द्वारा आपका इशू हुआ होना चाहिए। और आप जहाँ पे जैसे ये जादूगोड़ा का है वैकेंसी झारखंड की है, तो वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज आपको जानना नहीं कि बोलना या लिखना जो है सो ज़रूरी है, आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। अगला पोस्ट है तीन नंबर में, यहाँ यहाँ पे देखिए बॉयलर कम कंप्रेसर है ना अटेंडेंट ये, ठीक है। तो इसके लिए जो सीटों की संख्या है वो कितना है, तीन सीट है। अनरिजर्व के लिए तीस साल, ओ बी सी के लिए तैंतीस साल, एस टी एस सी के लिए पैंतीस वर्ष रखा गया है। और इसकी यदि हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे देखिए मैट्रिक का फर्स्ट क्लास जो है सो आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए और बॉयलर अटेंडेंट का जो है सो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और एक साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। यदि आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेना है तो आप वीडियो को थोड़ा सा रोक के इसको इस सेक्शन को आप पढ़ लीजिए। चलिए अगला नंबर हमारा आता है चार नंबर का। यहाँ पे देखिए चार नंबर का जो जो वैकेंसी है क्या है, वेल्डिंग और इंजन है ना ड्राइवर बी के लिए। टोटल सीटों की संख्या चौदह है। उम्र सीमा अनरिजर्व के लिए बत्तीस और पैंतीस है, ओ बी सी के लिए और एस टी एस सी के लिए सैंतीस वर्ष है। और इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है मैट्रिक रखा गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इसको रोक के पढ़ लीजिए। अगला हमारा जो पाँच नंबर में पोस्ट है वो है ब्लास्टर का, जो उसमें सीटों की संख्या चार है, उम्र सीमा बत्तीस से लेकर के सैंतीस वर्ष है। इसमें भी मैट्रिक का सर्टिफिकेट होना चाहिए और ब्लास्टर का सर्टिफिकेट आपका आपके पास होना चाहिए और तीन साल का एक्सपीरियंस इसके लिए होना चाहिए। तो ये हो गया हमारा पाँच पोस्ट। अब दो पोस्ट हमारे पास बचा है, छः और सात नंबर। ये देखिए छः और सात नंबर का पोस्ट है, है ना। इसमें जो रखा गया है अप्रेंटिस, देखिए पोस्ट का नाम क्या है तो अप्रेंटिस है माइनिंग मेट के लिए। सीटों की संख्या तिरपन है, उम्र सीमा पच्चीस से लेकर के तीस वर्ष तक रखा गया है। वैकेंसी की इसमें यदि हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ये देखिए इंटरमीडिएट कम से कम साठ परसेंट के साथ होना चाहिए अनरिजर्व ओ बी सी के लिए। और यदि हम एस टी एस सी की बात करें तो कम से कम पचपन परसेंट होना चाहिए इंटरमीडिएट में, तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और सात नंबर का जो पोस्ट है अप्रेंटिस का है, लेबोरेटरी लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए, उसमें सीटों की संख्या टोटल छः है। उम्र सीमा पच्चीस से लेकर के तीस वर्ष रखा गया है। कम से कम मैट्रिक पास होना चाहिए आपके आपको और साठ परसेंट अंक आपके होने चाहिए मैट्रिक में। तो ये था एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और सीटों की संख्या का बंटवारा। तो अभी आपने इसमें देखा कि जो जो इतने आपके पास यदि इतने क्वालिफिकेशन है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, है ना। और हमने आपको बता दिया कि इसका बेसिक सैलरी क्या रहेगा, ठीक है। तो आगे हम जो ज़रूरी चीज़ है उसको बता देते हैं, आप ध्यान से वीडियो को देखते रहें। आगे यहाँ पे देखिए एग्जाम सिटीज़ के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप जो है सो सोलह एग्जाम सिटीज इसमें दिया जाएगा, जिसमें से आपको सेलेक्ट करना है एक और दो और तीन। जब आप फॉर्म को भर रहे होंगे उस टाइम जो है सो एग्जाम सिटी के बारे में आपको बताया जाएगा, आपको वहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। बात करें कि इसका जो एग्जाम किस तरह से होगा, तो यहाँ पे देखिए सी बी टी के माध्यम से होगा, यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होगा। कंप्यूटर कंप्यूटर पे आपको एग्जाम जाके देना पड़ेगा, जिसमें टोटल एक सौ बीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे और समय जो है सो आपको एक सौ बीस मिनट यानी कि दो घंटा का समय दिया जाएगा, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। अगला चीज़ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, इसका जो है प्रश्न जो पूछे जाएंगे किस क्षेत्र से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ऑल पोस्ट के लिए एग्जाम होगा, एक ही एग्जाम होगा, ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इंग्लिश से दस नंबर पूछा जाएगा, जनरल नॉलेज या फिर जनरल अवेयरनेस से दस प्रश्न पूछा, दस दस क्वेश्चन पूछा जाएगा दस मार्क्स का। रीजनिंग के लिए दस पूछा जाएगा, मैथ के लिए दस पूछा जाएगा और प्रोफेशनल नॉलेज, ठीक है, तो उससे आपको अस्सी प्रश्न पूछे जाएंगे जिस पोस्ट के लिए आप फॉर्म को भरेंगे। तो ये आपका था सिलेबस, आप इसको ध्यान में रखेंगे। दूसरी बात यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यदि हम यहाँ पे बात करें तो ये रहा आपका एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो आप इसको यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लीजिए, एप्लीकेशन फ़ी के बारे में आपको पता चल जाएगा। तो और यदि हम यहाँ पे बात करें कि एज लिमिट क्या रखा गया है, तो एज लिमिट जो रखा गया है आपका तीस अप्रैल दो हज़ार बीस तक, जितने भी एज के बारे में हमने आपको बताया तीस अप्रैल दो हज़ार बीस तक वो पूरा हो जाना चाहिए, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे, है ना। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फ़ी लिखा गया है पाँच सौ रुपया। तो यदि आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म ये भरा रहा है, आप आपके ऑनलाइन फॉर्म को ज़रूर भर लीजिए। और ये झारखंड का वैकेंसी है तो उम्मीद है आपको आरक्षण के माध्यम से भी आप इसमें जा सकते हैं, क्या पता किसमें आपका लक लक लग जाए और आप जॉब करने लग जाएँ। तो इस फॉर्म को जरूर भरिए दोस्तों। और यदि चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करने से देखिए आपको फ़ायदा ये होगा कि इस तरह की वैकेंसी यदि निकल के आती है तो आपको हम वीडियो प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। देखने के लिए धन्यवाद आपका। फॉर्म को जरूर भरिएगा।